बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वीनस टीवी के साथ मैं हूं आपका होस्ट, आपका मेज़बान मोहम्मद अली पंजवानी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम Stock Gala. नाज़रीन, एसओपीज़ पर दोबारा अमल दरामद किया जा रहा है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में एक सर्कुलर जारी हुआ है जिसके तहत मैनेजमेंट ने जो है जितने भी टीआरडी होल्डर्स हैं, जितने भी स्टॉक ब्रोकर्स हैं, जितने भी इक्विटी डीलर्स हैं, उनको ये सजेस्ट किया है कि जितना हो सके आप एसओपीज़ का ध्यान रखें। कोविड दोबारा स्पाइक कर रहा है, एक नया वेरिएंट आया है, ओमिक्रॉन वेरिएंट है, इतना डेडली नहीं है, इतना सिवियर नहीं है, लेकिन ये जो है काफ़ी ज़्यादा स्पाइक कर रहा है और इसमें जो स्प्रेड की जो रेशियो है वो काफ़ी ज़्यादा है। ये जो मामलात हैं, जो पहली वेव आई थी उसमें जो है वो अंदाज़ा नहीं था, पूरी दुनिया को अंदाज़ा नहीं था और उस पर उस हिसाब से रिसर्च नहीं हुई थी, तो हम जो है पूरी दुनिया एक लॉकडाउन पे चली गई। तो उसके बाद हमने देखा जो माशी मामलात हैं, जो तिजारती मामलात हैं, वो काफ़ी ज़्यादा रुक गए, थम गए और जो ट्रेड के जो मामला थे वो भी काफ़ी ज़्यादा थम गए और इसके असरात हमने पूरी दुनिया में देखे। जो पूरी दुनिया है वो लॉकडाउन का शिकार थी और इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई। अब जो ये मामलात आ रहे हैं, अब जो ये कोविड के नए वेरिएंट्स आते जा रहे हैं, सिटी ग्रुप जो है उन्होंने अपने पूरा रिसर्च रिपोर्ट में डिटेल्स दी हैं कि किस तरह से अब जो है मामला चलेंगे तो वो पूरी दुनिया लॉकडाउन पे नहीं जाएगी, एसओपीज होंगे, लेकिन एसओपीज जो हैं वो जितने भी ममालिक हैं वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं उनमें भी जो है ये मामलात आयद होंगे, तो जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट के मामलात हैं वो खलल का शिकार रहेंगे और उनमें जो है वो ताखीर होगी, क्योंकि जो भी शिपमेंट एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाएगी तो उसमें जो है दस दिन पंद्रह दिन डिले हो सकता है, तो ये मामला चलेंगे। तो जो अभी कोविड 19 के वेरिएंट्स आएंगे उससे माशी सरगर्मियों पे काफ़ी ज़्यादा डेंट पड़ेगा। जो हम मामला देखेंगे उस हिसाब से दुनिया लॉकडाउन पे नहीं जाएगी, लेकिन एसओपीज का पूरी दुनिया ख्याल रखेगी और पूरी दुनिया को ख्याल रखना पड़ेगा ताकि जितना जल्दी हो सके ये जो स्पाइक करता है नया वेरिएंट आकर, वो स्पाइक के मामला थोड़े थमना शुरू हो जाएं, वो रुकना शुरू हो जाए। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर खिजर अली साहब, इंचार्ज हैं rapid response team government of Sindh hospital के। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब।
वालेकुम सलाम, क्या हाल है आपका जनाब?
मजे में दुआ है डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, अभी जो रिसेंट स्पाइक हो रहा है और जो एसओपीज पर अमल दरामद किया जा रहा जा रहा है, क्या देख रहे हैं, किस तरह से मामला देख रहे हैं इसको?
आ, मैं मामला किस तरह देख रहा हूँ कि पूरी दुनिया में कोविड का एक और वेव आई है, पूरी all over the world. China में केसेस इतने थे कि पूरी सिटीज लॉकडाउन हुई, मुंबई में केसेस बहुत है, फैटेलिटी रेट बहुत हाई आ रहे हैं। तो लॉकडाउन की तरफ मैं जनरली जाते हुए तो नहीं देख रहा हूँ जैसे पहले टाइम्स में गए थे, लेकिन फिर भी ये एडवाइस है कि लोगों को एसओपी अच्छे तरीके से फॉलो करना चाहिए ताकि केसेस इतने ना बढ़े कि ऐसे हालात क्रिएट हो। अपना कराची में खास तौर पे पॉजिटिविटी रेट बहुत बहुत ज्यादा हाई आ रहा है, अप टू 18% टू 20% तक पहुंच गया है।
सही। अच्छा, सही। तो यानी पहला जो वेरिएंट आया था उसके मुकाबले में ये जो वेरिएंट है, और वेरिएंट के नाम भी बीच में दिए गए थे, अल्फा, बीटा, गामा, और फिर एक और वेरिएंट आया था जो डेल्टा, जो काफी ज्यादा खतरनाक था। तो इस वेरिएंट को कोई नाम दिया गया है और ये क्या ज्यादा सिवियर है?
इस वेरिएंट का नाम है जनाब ओमिक्रॉन। तो ओमिक्रॉन वेरिएंट जो है, इसी भले सिम्टम डेवलप ना हुए हो, भले उसको पता नहीं लगा हो, भले वो सोचे कि यार सिर्फ थोड़ा सा फ्लू है, बॉडी एक्स है, सो व्हाट, मैं अपना काम करूंगा, तो आपके साथ वो बैठेगा तो विद इन वन मिनट आपकी ब्लड स्ट्रीम में डिटेक्ट हो जाएगा। ओमिक्रॉन वेरिएंट आजकल सबसे ज्यादा डोमिनेंट वेरिएंट चल रहा है।
अच्छा,
अब इस वेरिएंट के फायदा भी है, नुकसान भी है। रैपिड स्प्रेडर ये है, लेकिन इसका फैटेलिटी रेशियो कम है डेल्टा के मुकाबले में।
सही सही। तो इस पे क्या चीजें हैं, क्या मामला देख रहे हैं? बूस्टर शॉट्स दोबारा लगे जाएंगे या फिर जो है कोई इसकी अदियात भी आना शुरू हो जाएंगी?
हाँ, एहतियात ये है जनाब के वो लोग अपना एसओपीज फॉलो करें, स्ट्रिक्टली फॉलो करें एसओपीज, क्योंकि अगर वेरिएंट एक तो चीजें सुपर स्प्रेडर है, लोग आ, ये समझ के खुश ना है कोविड में कोमॉर्बिड यानी एसोसिएटेड और भी बीमारियां होती हैं, वो ब्लड प्रेशर है, फॉर एग्जांपल ओबेसिटी वाले, किडनी डिजीज वाले। तो आजकल आप हमारी सोसाइटी में देखें तो इकोनॉमिक कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है।
बिल्कुल।
आजकल यंग पीपल को भी जो है डायबिटीज और ब्लड प्रेशर डेवलप कर रहे हैं।
बिल्कुल।
तो इस सब में सिर्फ मैं ये कहूंगा कि अपना एहतियात करें, एसओपी फॉलो करें, प्रॉपर हैंड वॉशिंग रखें, मास्क पहने। गवर्नमेंट ऑफिस में खास तौर पे अब ऐसा हो रहा है कि उन्होंने कह दिया है कि जी प्रॉपर एसओपी फॉलो करें और एक्स्ट्रा लोग ना आए।
सही, बिल्कुल सही। अच्छा, ये जो भी हम देख रहे हैं कि ईद की तातीलात भी आएंगी और जो मामला अभी चलेंगे, हम कुर्बानी की ईद देख रहे हैं, तो उस पर यानी ये फैलता हुआ लग रहा है, ये जो वेरिएंट है, इन मामला पे थोड़ा अंदाज होगा कि ये जो है अपने नॉर्मल स्पीड से ही चलेगा?
पहले ऐसा था कि जी इतने लोगों को फैला जी क्या हुआ, लोगों ने कहा कि हमने बहुत एहतियात की, लेकिन नहीं, एंड में हम एक शादी में चले गए थे। तो large gathering should be avoided.
बिल्कुल सही।
Having said that, I am sure के फॉलो तो कोई भी नहीं करेगा, अवाम में से सबने पार्टियां करनी है, लार्ज गैदरिंग करनी है, भले बीमार हो बाद में।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। अच्छा, इसको ये जो वेरिएंट आपने कहा ओमिक्रॉन वेरिएंट जो है वो इतना डेडली नहीं है, लेकिन ये रैपिडली फैल रहा है, तो इसमें और क्या और क्या इसके नुकसानात हैं जो अभी आप जो है वो स्टडी कर रहे हैं, उसको रिसर्च कर रहे हैं?
जी। और इसके नुकसानात है, अभी हमने कोविड की इनिशियल स्टडी ही की है, उसके फ्यूचर में क्या नुकसानात आते हैं इसका हमें इतना क्लियर आइडिया नहीं है, लेकिन नुकसानात बहरहाल हैं। For example in abroad west में स्टडीज हो रही है, तो कुछ स्टडीज कहती हैं कि जी आ, बंदे को डिप्रेशन हो जाती है फ्यूचर में, कुछ कहते हैं कि जी आपका हार्ट डिजीज डेवलप होगा फ्यूचर में, कुछ कहते हैं कि जो है क्रॉनिक फटीग लोगों को डेवलप हो जाती है। तो रिस्क तो बहरहाल अपनी जगह है, भले वो लाइटर वेरिएंट क्यों ना हो। लाइटर वेरिएंट को भी लाइट ना लें, क्योंकि आपको अगर साथ में कोई बीमारी और है तो आपका आ, बहुत अच्छा टफ डिजीज आपको लग जाएगी।
सही सही। Thank you so much doctor साहब। नाज़रीन, इसके साथ साथ अगर हम देखें तो INFLATION के नंबर भी काफी ज्यादा बढ़ रहे हैं। INFLATION का जो अभी नया आदाद शुमार आए हैं पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स की तरफ से, उसमें हम देखें तो सीपीआई का नंबर जो है वो बढ़ के इक्कीस आशारिया तीस परसेंट हो गया है। दिसंबर 2008 के बाद ये मामला चले हैं। उस वक्त हमने देखा था जो स्पाइक हुआ था INFLATION के नंबर वो 23 परसेंट तक गया था। और 2000 के मामला अगर हम स्टॉक मार्केट के साथ जोड़ें तो वो काफी ज्यादा अच्छे नहीं थे और हमने देखा कि स्टॉक मार्केट जो है वो काफी ज्यादा जवाल पजीर थी और मार्केट एक तरह से क्रैश हुई थी और आगे जाके मार्केट फ्रीज हुई थी। और उस मार्केट को दोबारा अपने पाँव पे खड़े होने में और दोबारा वो मामला चलाने में दो साल लग गए थे। हमारी जो इकोनॉमी है, हमारी जो स्टॉक मार्केट है, कैपिटल मार्केट है, वो दो साल जो है वो जवाल पजीर रही थी और उसके बाद जाके वो दोबारा एक रैली बनाना शुरू किया। तो क्या इस तरह के आगे जाके मामला हमें नजर आ रहे हैं? तो चीजें देखें, जो ग्लोबल INFLATION के नंबर्स हम देखें तो वो भी हमें ये इंडिकेट कर रहे हैं कि पूरी दुनिया में जो है वो हाइपर INFLATION के साथ रिसेशन के नंबर जो है वो आएंगे और इस वजह से जो है पूरी दुनिया की मईशत वो ताखीर का शिकार होगी और वो सुस्त रवी का शिकार होगी। इसके साथ अगर हम एड ऑन करें जो कोविड 19 के मामला चल रहे हैं, जो कोविड 19 में एसओपीज को फॉलो करना है, तो वो मामला भी काफी ज्यादा डेंट देंगे। तो इस वजह से जो है जितना हो सके हमें कोशिश ये करनी है कि एसओपीज पर फॉलो करना है, एसओपीज को फॉलो करना है, जितना हो सके सेविंग्स पे ज्यादा जोर देना है।
फजूल खर्ची को अवॉइड करना है, जितना हो सके हमें इस तरह के मामला चलाने हैं कि ये जो मामला चल रहे हैं ये टेम्प्रेरी होंगे, हो सकता है ये एक डेढ़ साल थोड़ा चले, तो तब तक के लिए जो है हमें जितना हो सके किफ़ायत साड़ी से और सेविंग से हम काम करेंगे उतना ज़्यादा बेटर है। इकोनॉमिक स्लो डाउन होंगे और ये सारे मामला इसी तरह लिंगर ऑन होंगे। आ, इसके अलावा अगर हम देखें तो जब सीपीआई के नंबर इस तरह से आए हैं, पहले जो कोर INFLATION का नंबर था वो अठारह आशारिया बीस परसेंट था, अब जो है ये बढ़ के इक्कीस आशारिया अस्सी परसेंट हो गया है सीपीआई का नंबर। IMF ने डायरेक्ट किया हुआ है पाकिस्तानी गवर्नमेंट को कि आपको जो है वो जो आपका बेंचमार्क इंटरेस्ट रेट है जो पौने चौदह परसेंट का है उसे बढ़ाकर जो है आपको इस रियलिस्टिक रेट पे लाना है, जो सीपीआई के नंबर है, कोर INFLATION के नंबर है, उसके नजदीक लाना है। देखना है अभी कि सात जुलाई बरोज जुमेरात को जो मॉनेटरी पॉलिसी है इसमें क्या नंबर्स आते हैं, इसमें इंटरेस्ट रेट कितना बढ़ता है। अगर डेढ़ सौ से दो सौ बेसिस पॉइंट इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो ये हमारी इकोनॉमी के लिए और ये हमारी कैपिटल मार्केट बिलखुसूस स्टॉक एक्सचेंज के लिए ये काफी ज्यादा नेगेटिव मामलात होंगे, नेगेटिव न्यूज होगी। तो इस वजह से जितना हो सके मोहतात होके काम करें, मोहतात रवैया इख्तियार करें, कोशिश ये करें कि जितना हो सके अपने आप को सेविंग साइड पे रखें, उतना ज्यादा बेटर है। नाजरीन ब्रेक पे जाते हैं और ब्रेक के बाद आप लोगों के साथ डेटा शेयर किया जाता है, हमारे साथ रहिएगा। Welcome back नाजरीन। नाजरीन सबसे पहले डॉलर की बात कर ले तो इंटर बैंक पे डॉलर का जो रेट है वो बरोज पहली जुलाई होने की वजह से जो स्टेट बैंक है, जो बैंकिंग इदारे हैं वो हमारे क्लोज थे, क्लोजिंग पर थे, इस वजह से जो है डॉलर का जो रेट है वो नया नहीं आया है और डॉलर की ट्रेडिंग नहीं हुई उस हिसाब से। तो इंटर बैंक में जो रेट अभी चल रहा है वो तीस जून का ही चल रहा है, दो सौ चार आशारिया पिचासी चल रहा है। हमारा जो रुपी है वो सिफर आशारिया तेरह परसेंट जो है उसने ग्रो किया है। रिचर्ड बे कोल प्राइस अगर हम देख लें तो दोबारा जो कोयला है उसकी कीमतें दोबारा बढ़ना शुरू हो गई हैं। वंस अगेन जो ये कोविड नाइनटीन के मामला चले हैं पूरी दुनिया में ये चल रहे हैं, पाकिस्तान में भी ये स्पाइक कर रहा है और पूरी दुनिया में ये दोबारा ओमिक्रॉन वेरिएंट जो है वो स्पाइक करना शुरू कर दिया है। काफी ज्यादा जो है ये फैलने वाला वायरस है। इन चीजों के पेश नजर कोल के प्राइस अगर हम देखें तो तीन सौ सोलह आशारिया चालीस डॉलर चल रहा है, इसने छह आशारिया अस्सी डॉलर जो है वो गेन किया है। डब्ल्यूटीआई क्रूड ऑयल की बात कर ले तो एक सौ सात आशारिया तिरासी डॉलर फी बैरल चल रहा है, इसने जो गेन किया है दो आशारिया सिफर सात डॉलर जो है इसने गेन किया है। वंस अगेन कमोडिटी प्राइसेस जो है वो ऊपर जाना शुरू हो गई हैं। इस बार जो मामलात हैं वो जो फर्स्ट कोविड 19 की वेव आई थी उसके उसके काफी ज्यादा जो है अगेंस्ट है, क्योंकि सप्लाई कट है। क्रूड ऑयल की जो है वो सप्लाई कट है, पहले सप्लाई ज्यादा थी, इस वजह से जो है हमने क्रूड ऑयल को देखा कि नेगेटिव एट डॉलर तक चले गया था क्रूड ऑयल। इस बार मामला डिफरेंट है, मामला थोड़े अलग हैं। कोविड 19 के ही जो वेरिएंट्स आते हैं उन चीजों के पेश नजर ओपेक ने जो है अपनी प्रोडक्शन नहीं बढ़ाई है, इस वजह से हम जो क्रूड ऑयल के मामला देख रहे हैं और जो फॉसिल फ्यूल है उसके रेट काफी ज्यादा ऊपर जा रहे हैं और कमोडिटी प्राइसेस भी काफी ज्यादा ऊपर जा रहे हैं। कोल का वंस अगेन जो चाइना है, चाइना में अभी भी जो है मामला तो उस हिसाब से नहीं सुधरे, थोड़े बहुत चीजें बेटर होना शुरू हो गई थी तो उस वजह से कोल प्राइस नीचे आ गया था, इस उम्मीद पर कि जो कोल है वो दोबारा यानी सप्लाई हो जाएगी चाइना की तरफ से और उसके रेट नीचे आ जाएंगे। गोल्ड का दाम इस मुताबिक है, एक तोला गोल्ड की कीमत एक लाख उनतालीस हजार पांच सौ चल रहा है। दस ग्राम सोने की कीमत एक लाख उन्नीस हजार पांच सौ निन्यानवे चल रहा है। इंडेक्स वैल्यूएशन इस मुताबिक है, मार्केट का करंट इंडेक्स इकतालीस हजार छह सौ तीस पर है। मार्केट ने नवासी पॉइंट गेन किए हैं। मार्केट की पिछली क्लोजिंग इकतालीस हजार पांच सौ चालीस पर थी। टोटल उन्नीस करोड़ शेयर का काम हुआ है, इसमें से दस करोड़ शेयर सेटल में है। सेटलमेंट का परसेंटेज देखें तो बावन आशारिया पच्चीस परसेंट है। नाज़रीन, वॉल्यूम काफी ज्यादा कम है और मार्केट सेटल भी जो है वो काफी ज्यादा कम हुई है, तो ये मार्केट में जो परफॉर्मेंस है ये थोड़ी डल नजर आ रही है, डल एक्टिविटी नजर आ रही है। पी रेशियो अगर हम देखें तो चार आशारिया बाईस का है। मार्केट कैपिटलाइजेशन छह आशारिया छियानवे खरब रुपए का है। इजाफा एक सौ सड़सठ कंपनी में हुआ है, गिरावट का शिकार एक सौ सैंतीस कंपनी है, बरकरार अठारह कंपनी है। एक साल का रिटर्न अगर हम देखें तो नेगेटिव बारह आशारिया सिफर नौ परसेंट है। जनवरी से लेके अब तक का रिटर्न अगर हम देखें तो नेगेटिव छह आशारिया पैंसठ परसेंट है। जो डे रेंज है वो उस मुताबिक है, इकतालीस हजार पांच सौ अड़तीस का लो बनाया है मार्केट ने और इकतालीस हजार सात सौ चवालीस का हाई बनाया है। तो मार्केट जो है वो तकरीबन 200 पॉइंट के बीच के रही रेंज में मूव हुई है, काफी ज्यादा डल एक्टिविटी है। जो बावन हफ्तों का लो अगर हम देखें तो मार्केट का है चालीस हजार पांच सौ पचपन का, बावन हफ्तों का हाई जो है वो अड़तालीस हजार एक सौ चवालीस का है। फीपीलीपी डेटा अगर हम देख लें तो फीपीलीपी डेटा के हिसाब से अगर हम देखें मामला तो सबसे बड़ी जो बाइंग है वो एनबीएफसी है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज की है। सेकंड नंबर पे अगर हम देखें तो सबसे बड़ी बाइंग है वो इंडिविजुअल्स की है। सेलिंग साइड पे वंस अगेन इंश्योरेंस कंपनी सबसे बड़ा सेलर है। सेकंड नंबर पे अगर हम देखें तो म्यूचुअल फंड है, वो सेकंड नंबर पे सेलर है। नाज़रीन, वंस अगेन जो आपको मामला दिखा रहे हैं फीपीलीपी का, अगर आप डेटा देखेंगे पास्ट वन मंथ की अगर आप परफॉर्मेंस देखेंगे तो इंश्योरेंस कंपनी जो कि बहुत बड़ा बुल है, जो मार्केट में बहुत अच्छी रैली बनाता है, जो मार्केट में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करता है, वो मुसलसल सेलिंग साइड पे बैठा है।
और इसका साथ दे रहा है म्यूचुअल फंड। तो ये जितने भी फंड्स हैं इनको मार्केट आगे जाके अच्छी नहीं लग रही, वो फिक्स पे जा रहे हैं। इंटरेस्ट रेट जिस हिसाब से बढ़ रहा है और आगे भी यही लग रहा है, जो सात जुलाई को मॉनेटरी पॉलिसी है इसमें भी इंटरेस्ट रेट बढ़ता हुआ लग रहा है। तो इस वजह से जितने भी मेजर प्लेयर्स हैं, जो पार्टिसिपेंट्स हैं स्टॉक मार्केट के, वो इस वक्त साइडलाइन है और वो फिक्स पे जाने पे ज्यादा तरजीह दे रहे हैं, ज्यादा फोकस कर रहे हैं। तो लिहाजा जितना हो सके मोहतात रवैया इख्तियार करेंगे, वंस अगेन स्पेकुलेशन को अवॉइड करेंगे, जितना हो सकेगा इन्वेस्टमेंट करेंगे। मार्केट का जो पी रेशो है मल्टीपल 4.2 का है, उससे नीचे अगर डिस्काउंटेड शेयर्स मिल रहे हैं और आपके पास डिलीवरी उठाने को आ, आपके पास पैसे हैं और आप उसको लॉन्ग टर्म रख सकते हैं, तब जाके मार्केट में सरमायाकारी करें। कोशिश करें इंट्राडे काम ना करें और स्पेकुलेशन अवॉइड करें। अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, गिरदोनों का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।